हाथ में ब्रश, नीला कलर का टी शर्ट और उसके बाद समस्तीपुर का amarjeet jaikar जब गाता है कि दिल दे दिया है जान तुम्हें देंगे, तो पूरा सोशल मीडिया हिल जाता है। वो लड़का जब इंटरव्यू दे रहा था तो अपनी घर के किस्सों को बता रहा था तो लोग सुनकर एकदम से रोने लग रहे थे। वो कह रहा था कि मेरे पापा और मेरे दादा नाई का काम करते हैं, मुझे भी नाई बनाना चाहता था ये समाज, लेकिन मैंने पढ़ना चुना और पढ़ने के अलावा मुझे सिर्फ म्यूजिक पसंद है, म्यूजिक मेरी दुनिया है, म्यूजिक मेरी जिंदगी है। और इसके बाद आप कट टू अभी अपने स्क्रीन पर एक ट्वीट देख रहे होंगे जिसमें सोनू निगम लिखते हैं कि मुंबई में ऑटो ट्यून में गाकर कई सारे गायक स्टार बनते हैं, लेकिन बिना ऑटो ट्यून का गाने वाला ये लड़का वाकई में हकदार है प्रशंसा का। और उसके बाद नीतू चंद्रा इस वीडियो को शेयर करती हैं। सोनू सूद लिखते हैं कि एक बिहारी सौ पर भारी, और amarjeet jaikar जो 25 साल का है सोशल मीडिया का सेंसेशन बन चुका है और वो एकदम बिना ऑटो ट्यून के मोबाइल में उसको सेल्फी की तरह ऐसे उठाता है, गाना गाता है, अपने Facebook पर अपलोड करता है। और कई सालों के मेहनत के बाद जब आज amarjeet jaikar को पूरा भारत जानने लगा है, तब ऐसा लग रहा है कि बताइए क्या नहीं हो सकता है इस दुनिया में। अमरजीत कहता है कि मेरे पि-, पिताजी भी पढ़ना चाहते थे, मेरे पिताजी ने बाकायदा पढ़ाई की थी, लेकिन उनका वो नौकरी नहीं मिली और इसीलिए मजबूरी में वो भी नाई का काम करने लगे। वो कहता है कि नाई का काम हमारा खानदानी पेशा है, मेरे दादा और मेरे पिता अभी भी सैलून चलाते हैं। मैं जब पढ़ रहा था तो समाज के लोग कहते थे कि तुम्हारा बाप पढ़कर क्या कर पाया, तुम भी नाई का काम करो। और आज जब मुझे थोड़ी बहुत प्रसिद्धि मिल गई है तो मेरे मन में बस इतना है कि मैं इन समाज के ठेकेदारों को जवाब देना चाहता हूं। और मैंने उसी दिन सोच लिया था कि इन लोगों को एक दिन जवाब जरूर दूंगा। समस्तीपुर के अम-, amarjeet jaikar जब सोशल मीडिया पर वायरल होते हैं तब तहलका मच जाता है। देश विदेश के सिंगर उनके ट्वीट को, उनके गाने का जो ट्वीट था उसको शेयर कर रहे थे, सोशल मीडिया पर उनके बारे में लिख रहे थे, बता रहे थे कि बिना किसी ऑटो ट्यून के, बिना किसी तबला, ढोलक, पियानो और पता नहीं हारमोनियम क्या-क्या होता है, उसके अलावा भी एक ऐसा आदमी है जो सिर्फ अपने आवाज से आपको एकदम से मंत्र मुग्ध कर देगा। amarjeet jaikar समस्तीपुर में अभी भी रहते हैं, बीएससी के तीसरे ईयर के पढ़ाई कर रहे हैं, थर्ड ईयर के स्टूडेंट हैं। और amarjeet jaikar सोशल मीडिया के ऐसे सेंसेशन बनकर उभरे हैं कि उनको मुंबई से बुलावा आ रहा है। नीतू चंद्रा लिखती हैं कि इस आदमी का कोई हमको नंबर दे दो प्लीज। और उसके बाद तमाम लोग उस वीडियो को शेयर करने लगते हैं और amarjeet jaikar का गाया हुआ गाना दिल दे दिया है जान तुम्हें देंगे दगा नहीं करेंगे सनम एक बार फिर से चर्चा में आ गया है। हमको लगता है कि जब ये गाना आया था तो इस गाने की उतनी चर्चा नहीं हुई होगी जितना amarjeet jaikar के गा, गा देने से इस गाने की चर्चा हो रही है।
अब कई लोग कह रहे हैं कि amarjeet jaikar को बंबई बुलाया जाएगा, उनसे गाना गवाया जाएगा। अमरजीत कहते हैं कि म्यूजिक के बिना मैं अपनी जिंदगी को सोच भी नहीं सकता हूं। और amarjeet jaikar Samastipur से आते हैं, वो छोटा सा इलाका जो बिहार का एक जिला है, कई लोग उसका नाम भी नहीं सुने होंगे, लेकिन अमरजीत के चलते अब समस्तीपुर भी चर्चा में आ गया है। सोनू, सोनू सूद लिखते हैं कि एक बिहारी सौ पर भारी। सोनू सूद वो आदमी जो समाज सेवा के लिए विगत तीन चार सालों में इतने प्रसिद्धि पा चुके हैं कि उनका जवाब नहीं है। उसके बाद मशहूर गायक सोनू निगम लिखते हैं कि ऑटो ट्यून में गाने वाले तो बहुत सारे गायक मिल जाएंगे, लेकिन अमरजीत जैसा गाना गाने वाला आदमी आपको नहीं मिलेगा। और ऐसे टैलेंट को प्रशंसित करना चाहिए, प्रशंसा करनी चाहिए और इन लोगों को मंच देना चाहिए। अमरजीत अब बंबई जाकर गाना गाएंगे। बिहार के समस्तीपुर का लड़का जो हाथ में ब्रश लेकर फोन को ऐसे ऊपर उठाकर गाना गा रहा था, अब बड़े से स्टूडियो में जब जाकर गाएगा तब उसको लगेगा कि सपने पूरे होते हैं। अमरजीत जैसे कई लड़के हैं जो बिहार में अपने हुनर को लेकर मंच तलाश रहे हैं और उनको देखने वाला कोई नहीं है। हमारी सरकार क्या करती है इस पर आज हम टिप्पणी करना नहीं चाहते हैं, लेकिन अमरजीत के सक्सेस को, अमरजीत जिस तरीके से वायरल हुए हैं उस बात को हम सब लोगों को एकदम सकारात्मकता से लेना चाहिए और समझना चाहिए कि सोशल मीडिया आज के दौर में क्या कर सकता है। अमरजीत को बहुत बधाई और बधाई अमरजीत के उस वाक्य को जिसमें उन्होंने कहा था कि समाज के ठेकेदारों को एक दिन हमको जवाब देना था और हमको लग रहा है कि अब हम वो जवाब दे पाएंगे। सलाम है अमरजीत को जो कहते हैं कि समाज ने कहा कि तुम मत पढ़ो, तुम्हारा बाप नहीं पढ़कर क्या कर पाया, उसको तो नौकरी नहीं मिली, वो भी नाई का काम कर रहा है। लेकिन अमरजीत इस बात पर अड़े रहे कि हम पढ़ेंगे, हम गाएंगे, और आज उसी गायकी ने अमरजीत को पूरे भारत में मशहूर कर दिया। समस्तीपुर के अमरजीत को बहुत बधाई और बहुत शुभकामनाएं। आप आगे बढ़िए, बिहार का नाम रोशन करिए और आपके जैसे उन तमाम लड़कों को बहुत हिम्मत जो किसी गांव में बैठकर एकदम से मेहनत करते हैं और इस बात के आस में रहते हैं कि एक दिन आएगा जब हमको भी प्रसिद्धि मिलेगी, हमारे भी हुनर को देखा जाएगा और लोग हमारी भी तारीफ करेंगे। बाकी आपकी अमरजीत के बारे में क्या ख्यालात हैं कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।